तू ही सागर, तू ही सागर है तू ही किनारा, डूंडता है तो किसका सहारा हरही ओम, ओम श्री कृष्ण परमात्मने नमा, विनोबाजीना गीता प्रभचनो अध्याई अग्यार मों शरू करिये के पहला, आजे खास अप्रहसवना अध्यत्म ग्नानी पुरुष्ण विनोबाजीने साधर वंदन करिये कारण के आउतिकाल अग्यार सप्टेम्बर ने शुक्रवार ना रोज विनोबाजीने सव्वासो वर्ष पूर्ण थाई रहांशे आप्रसंगे विनोबाजीना जिवन कवन अंगे अने विनोबाजीनों पिंद केविरिते खडायो ते अंगेनों एक विशेस यूट्यूब विडियो आउतिकाले आपने निहालीशूं पनाजे गीता प्रवचनों ना आरंबमा आपने विनोबाजीने जय जगत कईये आदर पुर्व प्रणाम करिये अने साथे कईये ओं श्रिकृष्ण परमात्मने नमहा अध्याई अग्यारमो विश्वरूप दर्शन गये बक्ते आ विश्वमानी अनन्त वस्तुओं मा रहेला परमात्माने केविरिते ओलखो आ जे विराट प्रदर्शन आखे देखाई छे तेने केम पचावी पोतानों करवूं ए वातनों आपने अभिहास कर्यों पहला सेज परताई आवे एवो मोटों पची नानों पहला सादों ने पची बेगवालों एम सर्व वस्तुओं मा रहेला परमात्माने जोवों तेमनों साक्षात कर करवो रात ने दिवस अभ्यास जहरी राखी आखाये विश्वने आत्मरूप जोतां शिखूं एम पाचला अध्याय मा आपने जोईूं आजे आपने अग्यार्मों अध्याय जोवानों छे आ अध्याय मा भगवाने प्रत्यक्ष पोतानों रूप बतावी अर्जुन पर परमकृपा प्रगट करी छे अर्जुने भगवानने कहूं हे इश्वर तारू पेलू संपुन रूप जोँं एम मने थाई छे जे रूप मा तारो बधोय महान प्रभाव प्रगट थायो छे एवु रूप मने नजरो नजर चुवानू मलो अर्जुननी आ विश्वरूप दर्शननी मागनी हती आपने विश्व जगत इश्वदो वापरिये छी ये आ जगत विश्वनो एक नानो सर्खो भाग छे नाना सर्खा टुकडानू पण आपनने बराबर आकलन थतू नथी विश्वने हिसाबे जोईये तो आपनने घणू मोट्टू लागनारू आ जगत अत्यन्त तुच्छ वस्तू छे एम जणायाव शे आकाश मां रातने वक्ते उचे जरा नजर्क खेक्षो तो पहला अनन्त गोड़ाओ देखाशे आकाशना आंगण मां पूरेला ए साथिया ए नाना नाना सुन्दर फूल ए जबक जबक जबकारा मारता लाखो तारा ए बधानू अलग स्वरुव केवू छे ते जानू छो ए नाना नाना ताराओ हकिकत मा प्रचंड छे अनन्त सूर्यो तेमा समाई जशे प्रज्वलीत तेजो मै बलबलती धातुओ ना एक गोड़ा छे आवा ए अनन्त गोड़ा नो हिसाप कुण काट छे न अन्त न पार नरी आँखे हजारो गोड़ा देखाए छे दूर्बीन माथी जुओ तो तो करोडो देखाए छे वधारे मोटू दूर्बीन मेलवीने जोशो तो परार्द्रो ना परार्द्र देखाशे अने आखरे एमनो अन्त क्याँ छे ने केवो छे ते समझाशे ज नहीं आ जे अनन्त स्रुष्टी उपर नीचे सर्वत्र फेलाये ली छे तेनो नानो सर्खो टुकडो ते आ जगत छे परन्तु ए जगत पन किटलू बदू विशार देखाए छे आविशार स्रुष्टी ए परमेश्वरी स्वरूपनी एक बाजू थाई हवे बीजी बाजू छे तेज होईए तेचे काल नी बाजू पाच्वर नो काल ध्यानमा लईए तो इतियासनी मरियादामा बहु बहुतो दसजार वरस आपणे पाच्वर जाईए छीए सो वरस हकिकत मां काल नो विस्तार अनादी अने अनन्त छे केटलो काल गयो तेनो हिसाब न थी आगल हजी केटलो हशे तेनो ख्याल आउतो न थी विश्वनी सरकाम्णी मां आपणू जगत जेवू तुच्छ थे ते प्रमाने इतिहासना आ दस हजार वरस अनन्त काल ना मुकाबले कई न थी भुदकाल अनादी छे बविश्यकाल अनन्त छे नानक्रो वर्तमान काल करतां करतां भुदकाल मां जटो रहे छे वर्तमान काल खरेखर क्या शे ए बतावा जाओ, यां तो ते भुतकाल मा डुभी जायी छे आव व अंत्यंत जड़कती सरी जनारोच कपल वर्तमान काल तितलो आपनो शे हुँ अमना बोलू छू, पण मोधामाती शब्द पहार पड़यो न पड़यो, यहां तो ते भुदकाल मा गर्काव थाई गयो। आवी महाकाल नदी एक धारी भया करेशें, तेना उगमनी खबर पड़ती नथी, अंतनी खबर पड़ती नथी, वचगाणानो थोडो सर्खो प्रवा मात्र नजरे पड़ेशें। आम एक बाजू स्थाल नो प्रचंड विस्तार औने बीजी बाजू पर काल नो प्रचंड ओग। बन्ने गुरुष्टी थी सुष्टी तरब जोईये छिये, तो कल्पनाने गमे तेटली तानवा छता, तेनो अंत आउतो नथी, तेउन जणाई हावे छे। त्रण काल मां अने त्रण स्थाल मां, भूत भविष्य ने वर्तमान मां, अने तेज प्रमाले उपर नीचे ने अहीं, एम सर्वत्र भरेलो विराट परमेश्वर, एक दम, एक टी वक्ते जोवानों मले, परमेश्वर नू ते रूपमा दर्शन थाई, एवी अर्जुन न अत्यंत प्रिया हतो, कितलो प्रिया हतो? इतलो प्रिया हतो, कि दसमा अध्याय मां कए-कए स्वरूपे मारू चिंतन करवूं, ते बता होता, पांडवो मां पोते अर्जुन छे, औने ते नामा मारू चिंतन करतो जा, एवी भगवान कहे छे, पांडवा नाम दनन जयह, ए प्रेम नी वधारे घेल छा क्या होई शके प्रेम कितलो बदो घेलो थाई शके छे तेनो आ नमूनों चे अर्जुन पर भगवान नी प्रीतिनों कहीं पाहर नोतों ए प्रीतिने खातर आ अग्यार्मों अध्याय प्रसाजू पे छे दिव्यरूप निरखवानी अर्जुन नी इच्छा तेने दिव्य द्रश्टी आपी भगवाने पूरी करे अर्जुनने ने मने प्रेम नो प्रसाद आपयो ते दिव्यरूपनू सुंदर वर्णन भव्य वर्णन आ अध्याय माँ छे आब दिवाद साची होवा छता आ विश्वरूपने माटे मने जाजूखे चान नथी मने नाना रूपती संतोष छे जे नानू रूडू रूपाणू नाजुक रूप मने देखाई छे तेनी मिठाश अनुभवानू हूँ शिखे ओछू पर्मेश्वर ना जुद्दा जुद्दा ककडा न थी पर्मेश्वर नू जे रूप जोवानू मलियू होए ते तेनो एक ककडो छे ने बाकीनो पर्मेश्वर तेनी बहार रही गयोँ छे एवु मने लागतू नथी जे पर्मेश्वर विराट विश्व मा भरेलो छे ते पूरे पूरो तेवो ने तेवो नानकडी मुर्ती मा अरे एकादा माटीना कण मा पण छे ने जराय ओछो नथी अम्रुतना सागर मा जे मिठास छे एज एक टिपा मा पण छे अम्रुतनो नानू सरकू टिपू जे मने मल्यू छे तेनी मिठास मारे चाखवी एवी मारी लागनी छे अम्रुतनो दाकलो मैं अही जानी जोईने लिधो छे पाणिनो के दूदनो दाखलो लिदो नथी। दूदना एक प्यालामा जे मिठास छे, एज तेना एक लोटामा पण छे। बण मिठास तेनी ते होवा छतना बन्यमा पुष्टी सर्खी नथी। दूदना एक टीपा करता, दूदना एक प्यालामा वधारे पुष्टी छे, बण अम्रुतना दाखलामा एव न थी। अम्रुतना समुत्रमा रहे लिमिठास अम्रुतना एक टीपा माज छे। एव प्रांत तेतली जपुष्टी पण छे। अम्रुतना एक टीपुँ गडानीनी छे उतरे, तो ए पूरे पूरु अम्रुतत्व मलु छानु। एज प्रमाने जे दिव्यता, जे पवित्रता परमेश्वना विराड स्वरुप माँ छे एज नानकडी मुर्ती माँ पण छे। दारों के एक मुट्ठी घौँ नमुना तरीके कोई ये मने आप्या। एटला उपर थी घौँ केवा छे, तेनो मने ख्याल ना आवे, तो घौँनी आखी गुम मारी सामे ठालववा थी के विरिते आवे। इश्वर नो जे नानो नमुनो मारी आँख सामे उबो छे, तेना थी जो इश्वर नी पूरी ओडखान मने न थाई, तो विराट परमेश्वर ने जोवा थी के विरिते थावा नी हती। नानो ने मोटू एमा छेशूं, नाना रूपनी ओलखान बराबर थाई, एतले मोटानी थाई जानवी। तेथी इश्वरे पोतानू मोटू रूप मने बतावूं एवी होंश मने न थी। अर जुन्नी माफब विश्वरूप दर्शननी मागनी करवानी मारी तो लाहिकात पन न थी। वड़ी मने जे देखाई छे, ते विश्वरूप नो ककडो छेव न थी। कोई छबीनो फाटेलो एकाद तुकडो मली जाये। तेना उपर थी आखी छबीनो ख्याल आपने नहीं आवे। परमातमा कैं आवा तुकडावूनो बनेलो न थी। परमातमा जुदा-जुदा तुकडावूमा कपायलो न थी, भैचायलो न थी। नानकडा स्वरूपमा पन तेज अनन्त परमेश्वर आखो ने आखो बढ़ेलो छे नानो फोटो ने मोटो फोटो ये बेमा फेर्शों जे मोटामा होई छे तेज बद्दू जेवू ने तेवू नानामा पन होई छे नानो फोटो एटले मोटानो एका ठुक्रो नहीं नाना टाइप मां अक्षरो छाप्या होई अने मोटा टाइप मां छाप्या होई तो पन अर्थ तो तेनो तेज रहे ने मोटा टाइप मां मोटो के वधारे अने नाना मां नानो के ओच्छो अर्थ होई छे यह उतो काई न थी आज विचार सर्णी नो मुर्ती पुझा ने आधार छे अनेक लोको ये मुर्ती पुझा पर हूमला करया छे बहार ना ने आईना पन तेटलाक विचार कोए मुर्ती पुझा नी खामी बतावी छे पनु जेम जेम विचार करू छू तेम तेम मुर्ती पुझा मा रहेली दिव्यता मारी सामेस पोष्ट उभी छे मुर्ती पुझा एकले शू एकादी नानकडी वस्तुमा आखाय विश्वनो अनुभव करतना शिख्वुं तेनुना मुर्ति पुजा। नानकडा गामरामा पन ब्रह्मांड जोतना शिख्वुं। जोवुं एवाद शुखोटी जै। एक खाली कल्पना न थी, प्रत्यक्ष अनुभाव निवाद छे, विराट स्वरूप मां जे चे टेज नानकडी मुर्ती मां छे, एकाद माठीना कण मां छे, ए माठीना धेखाला मां केरी, केडा, घं, सोनू, ताम्बू, रूपू, बदू छे, आखी स्रूष्टी एक काण म जेम कोईक नानकडी नाटक मनली मां तेना तेज पात्रो जुदो-जुदो वेश लईने रंगभूमी पर आवे छे, ते उपर मेश्वर्नू छे, अथमा कोई नाटक कार, पोटे नाटक लखे, औने नाटक मां काम पन करे, तेज प्रमाने परमात्मा पन अननन्त नाटको लखे छे, अने पोटेज अनन्त पात्रो नों वेश लई, तेने रंगभूमी उपर भजवी बतावे छे, आ अननन्त नाटक मां एक पात्रो ने ओलख्यू, के आखुई नाटक ओलखे लिदू जानी लेवू जोई ये, काव्यमां वपराता, उपमां अने दृष्टांत न जे आधार छे, तेज आधार मुर्ति पुजाने छे, एकाड गोल चीज जोवाथी आनन्त थाई छे, केम के तेमां व्यवस्थित पणानों अनुभव थाई छे, व्यवस्थित पणू ए इश्वर नू स्वरूप छे, इश्वर नी शुष्टी सर्वांग सुन्दर छे, त तेली गोल चीज व्यवस्थित इश्वर नी मुर्ति छे, पन जंगल मां उगी ने वधेलू वांकूँचू कू जाड और इश्वर नी ज मुर्ति छे, एमां इश्वर नू स्वैर पणू छे, एजाड ने बंधन न थी, इश्वर ने कौन बंधन मां मुकी शके, एज नक्षी वालो ठामलो जोतां, आकाश मां तारा ने नक्षत्रो ना साथिया पूर्णारो परमेश्वर तेमां देखाईचू कापकूप करी व्यवस्थित रिते उगाडेला बगीचा मां इश्वर नू संयमी सोरू देखाईचू अने विशाण जंगल मां इश्वर नी अनन्द बन्ने मां थाईचे, केमके इश्वरी गून एह हरेक मां प्रगट थायलो छे, सुवाडा शाली ग्राम मां जे इश्वरी तेज छे, तेज तेज पेल अंदर्मदा मां थी मुलता वांका चुका घनपत्ति मां छे, मने पेलू विरात्रू जुदू जुवानू परमेश्वर बदे झुदी-झुदी वस्तूओ मां जुदे-जुदे गुणे प्रगट थायलो छे, औने तेथी आपनने आनन थाईचे, तेज वस्तूओ नी बाबत मां आपनने आत्मियत आ लागेशे, आनन थाईचे, आनन थाईचे, ते कई अमस्तो थोतो न दो, आनन पर्मेश्वर नों संबंद मांधों, मारा मां पर्मेश्वर चे तेज पेली वस्तू मां चे, आवो आ संबंद वधारवो, तेनु जनाम आनन्द वधारवो, आनन्द नी विजी उपपत्ती न थी, प्रेमनों संबंद बंदे बांधों मांडों, आने पची शूँ थाई छे ते चुओ, पची अनन्त स्रुष्टी मां रहेलो पर्मात्मां, अनु रेनु मां पन देखाशे, एक वकत आ दृष्टी केलवाए, पची बिजु शूँ छूँ छुई ये, पण ए माटे इंद्रिय अने वल्गन पाड़ू पड़े, भोगनी वासना चुटी जाहे, अने प्रेमनी पवित्र दृष्टी आवी मले, पची हरेक चीज मां इश्वर सिवाय बिजु कई नजरे नही पड़े, आत्मानों रंग केवो होई छे, तेनु उपनिश्रद मां मजानु वर्ण छे, आत् श्री प्रेम्थी कहे छे, यथा अयम इंद्र गोप ह, आजे लाल लार रेशम जेवू नरम इंद्रिय गोप म्रूग नक्षत्र नु जीवडू छे, एना जेवू आत्मानु रूप छे, म्रूग नक्षत्र मां पेदा थतू ए जीवडू जोईने, तेटलो बतो आनन थाई आनन्द शाथि थाई छे, मारा मां जे बाव छे, टेज ए इंद्र गोप मां छे, एनी ने मारी वच्चे संबंद ना होत, तो मने आनन थाई आनन थाच, मारा मां जे सुन्दर आत्मा छे, तेज पेला इंद्र गोप मां छे, तेथी आत्माने तेनी उपमा आप्मा मां आवी, उपमा आपने शाशारू आपिये छे, औन्हे तेना थी आनन्द के मुब जेछे, ए बंनने चीजों मां सर्खां Anda पर्ण पोई छे, तेथ लिदे आनन्थाई छे, उपमान अने उपमेय बन्ने तदल जूदी चीजों होई तो आनन्थाई नहीं, मिठू मर्चा जेवूं छे, एम कहनार ने आपने गांडों कहिशूं, पन तारा फूल जेवा छे, एम कोई कहे, तो सर्खापनु देखावा थी आनन्थाई छे, मिठू मर्चा जेवूं छे, एम कहेवाई छे, त्यारे सर्खापनानों अनुभव थतो न थी, पन कोईकनी दुष्टी एटली विशाण थाई होई, जे परमातमा मिठामा छे, तेज मर्चामा पन छे, एवूं दर्शन जेने कर्यूं होई, तेने मिठू केवूं छे, एम तेक वस्तू मा ओत प्रोत भरेलू छे, एटला माटे विरात दर्शन नी जरूर न थी, वड़ी ते विरात दर्शन माराथी सेवाशे पन केम, नानकलू सगून सुन्दर रूप जोय मने जे प्रेमनी लागनी थाई छे, जे पोती का पनू लागे छे, जे मिठाशन अनुबव विश्वरूप जोवाती न थाई एउँ पन बने। अर्जुन एविच स्थिती थाएली, थर थर दुरूजतो ते छेवते कहे छे, हे इश्वर तारू ते पहलानू मदूर रूप बताओ, स्वानू भवती अर्जुन कहे छे, के विरात विश्वरूप जोवान लोब कर्शो नहीं। इश्वर तरने स्थर्मा व्यापती ने रहलो छे, तेज सारू छे, के आखो, एक्ठो, थेलो, धगदब तो कोडो मारी सामें उबो रहे, तो मारी श्रीवले थाई। ताराओ के वा शांत देखाई छे, केम जाने दूर ती ते बदा मारी साथे वातो करता हुई एउ लागे छे, पर नजर ने शांत करनारा ए ताराओ मानो एका दो पासे हावे, तो धगदब ती आग छे, तेना थी पछी हुँ धाजी जैश, इश्वर ना अननन्त ब्रह्मांडो ज्यां छे त्यांज, जेवां छे तेवां छे रहवादो, ए बधाने एक ओर करवामा श्री मजा छे, मुंबई ना पेला कबुतर खानाओ मा हजारो कबुतरो रहे छे, या जराय मोकलास छे खरी, ए आखो देखाव खरेकर विचित्र लागे छे, नीचे उपर ने अहीं त्रणे स्थडे स्रुष्टी वेंचाइन रहली छे, तेमा ज मिठास छे, जेव अने भुतकार नू यादावतू नथी, और भविष्यकार नू जानवा मलतू नथी, तेमा आपनू कल्यां छे, जे खास परमेश्वर नी सक्ता होई छे, और जेमना पर मनुष्य प्राणी नी सक्ता कदी होती नथी, एवी पांच वस्तु ओ, कुराने शरीफ मा गणावेल चे, तेमानी एक वस्तु भविष्यकार नू ग्नान छे, आपने अंदाज बांधिये चीए, पने अंदाज कई ग्रान नथी, भविष्यनू ग्नान आपने नथी, एमा जापनू खल्यां छे, तेवी जरीते बुतकार याद आवतो नथी, एपां खरेकर बहु साहरूं छे, कोई दुर्जन सारो थईने मारी सामें आवी ने उबो रहे, तोई मने तेनो बुत्गार याद आवे छे, औने तेने माटे मारा मनमा आदर उपजतो नथे, ते गम्मे तेतली वार्तो करे, तो ये तेना पहला ना पापो विसरी शक्तो नथी, ते मानस मरी जाए, ने पोता कानो रूप बदली ने पाचो आवे, तोज तेना पापो ने दुनिया भूली जाए, पूर्वा स्वरण थी विकार वधे छे, पहला नू ए बधुए ग्नान पूरे-पूरू नाश्पा में तो बधू पूरू थे, पाप ने पूनिय भूलाए, ते माटे कोई तरकीब जो शासारू तपासे छे, एकली आ जन्मनी ओरडी मां शू उचो कचरो छे, बचपन सुद्धा, आपने घरू खरू विसरी जोईये छी, विस्मरन थाई छे, ते सारू छे, हिंदू मुसलीम एकताने माटे भुतकाल नू विस्मरन एज इलाज छे, अवरंग जे बे जुलम कर पने वाद क्या सुद्धी को ख्या करवी छे, गुजराती मां रतन बाई नो घर बो छे, ते आपने अहीं घणीवार सामभडिये छे, ते मां छेवते कहूं छे, जगत मां बधानो यस छेवते रह से, पाप विसारे पर से, काल पोतानी चालनी कायम हला गया करे छे, इतिया पासमानू सारू तिटलू संगरी पाप बदू फेकी देवू जोई है, नर्सू छोडी मान सारू ध्यान मा राखे, तो बधा रूडावाना ठाई जाए, पन तेम थतू ना तिने, एति विस्मरन नी खूप जरूर छे, तिटला खातर हिश्वरे मरन नो निर्मान करियू छ तुक मां जगत जेवू छे तेवू मंगल छे, काल स्थडात्मक जगत आखू ये एक ठेकाने लाववने कोई जरूर न थी, अती परिचाई मां सार न थी, केटलीक वस्तों नी निकरता खेलवानी होई छे, अने केटलागती दूर रेवान होई छे, गुरुजी पासे नम्रता थी आघा बेसी शू, माना खोडामा जईने बेसी शू, जे मुर्तिनी साथे, जेम वर्तमु छाजे, तेम वर्तमु जोई ए, फूलने पासे लईये, अ अगनी ने आघे राखिये, तारा दूरी थी रड्यामना, ते उजा स्रुष्टिनु छे, अत्यांत दूर छे, ते स्रुष्टिने अत्यांत नजीक लावा थी, वधारे आनन थशे एवु ना थी, जे वस्तु ज्यां छे, यांच तेने रहवादे, तेमाच सार छे, दूर राखी ने ज, तेमानो रस्चाहक, साहसकरी ने, वधारे घरोबो राखी ने, अती परीचैमा पड़वामा सार नती, सारांश, त्रणे काल आपनी सामे उभा नती, ते सारु छे, त्रणे काल नु ग्नान थवामा आनन थवां कल्यान जचे एवु नती, अर्जुने प्रेम प्रार्थना करी, अन्य इश्वरे ते पूरी पाड़ी, वगवाने पोतानू ते विराड सोरुप तेने बटाव्यू, और मारे माथे परमेश्वर्नू नानक्रू रूप उर्तूँ छे, ए नानकरू रूप एटले परमेश्वर्नो टुक्डो हर्गीस नहीं, अन्य धारो एक आंगडी मने जुआनी मर्शे, तो पन हूं कहिश मारू अहो भागिया। आ हूं अनुभावती शिखे ओचू। वर्धामा जम्नालाल जीये लक्ष्मी नारायनू मंदीर अस प्रुष्यो माटे खुल्लू मुक्यूं, यारे हूं त्या दर्शने गयो हतू। पंदर विस मिनिट सुधी हूं ते रूफ ने निरक्तो रहो। मारी समाधी लागी होई ते विस्तिती थाई गए। इश्वर्नू ते मूक, तेनी ते चाती, तेना ते हाथ, निरक्तो, निरक्तो हूं पग आगल पूच्यो। अने तेना चरण परज छेवते मारी नजर फिर थाईगे। गोड तुजी चरण सेवा, मिठी तारा चरण ने सेवा, एज भावना छेवते रही। नानकरा रूप मां ते महान प्रभू समाधो नहीं होई, तो ते महापूरुष ना चरण जोवाना मले ने तो इपूर्तु छे। अर्जुने इश्वर्ने प्रार्थ ना करी। तेनों अधिकार मोटो होतु। तेनी किटली आत्मी अता, किटलो प्रेम केवो सक्यभाव। आपनी श्री लाइकाच छे। मारे तेना चरण पूर्ता छे। मारे एटलो ज अधिकार जोई है। परमेश्वर्ना दिव्यरूप नूँ ए जे वर्नन छे। त्यां चलावी ए पाब छे। ए विश्वरूप वर्ननना ते पवित्र स्लोको वांचिये औने पवित्र थाहिये। बुद्धी चलावी परमेश्वर्ना ते रूपना टुकडा करवानू बने जराय मन थतुना थे। एम कर्मूँ ए अघोर उपासना थाई। अघोर पंथी लोको मसानमा जय मर्दा चिरे छे औने तंत्रो परहसना करे छे। आटे उच थाई। ते परमेश्वर्नू दिव्यस्वरूप विश्वत तस्चक्षू रूत विश्ववतो मुखा विश्वतो बाहू रूत विश्वत तस्पार्थ। ए विशाल अनंतरूप तेना वर्नना श्ल पर्मेश्वर ना बधाय वर्णन मा एक जठेकाने बुद्धी विचार करवा मांडे छे। पर्मेश्वर अर्जुन ने कहे छे। अर्जुन आ बधाय मर्नार छे। तु निमित्त मात्र था बदू करवावालो हूँ छे। आटलोज एक अवाज मनमा घुम्या करेज। आपने इश्वर ना हात्मानू हत्यार केम बनुद्व। इश्वर ना हात्मानी मोरली मारे केवीर थे थाओ। कि मने पोताने होठेल अगाडी, मारा माती मिठा सूर काडे, मने वगाडे एक केवीर थे बने। मोरली थवूं एकले पोला थवूं पन हुटो विकार उथी, वासना उथी, थांसी थांसीने भरेलो चुं मारामा थे मिठो अवाज निकले शीरिते मारो अवाज बोदो चे, हूँँ घन वस्तु चुं मारामा अहंकार भरेलो चे मारो निरहंकार थवु जोई है, हुँ पूरे पूरो खाली, पूरे पूरो पोलो थईश, त्यारे परमेश्वर मने वगार्ष परमेश्वर ना होथ नी मोर्ली थवनो काम, सासनो काम चे, तेना पगना पगरखा बिन्वानी वात करूं, तो ते पॉन सैलु नति पर्मेश्वर्ना पग ने जराए नो डंखे एवा नरम पगर्खा हुआ जोई है पर्मेश्वर्ना चरण अने काटानी वच्चे मारे पडवानू छे मारे मारी जात ने कमाववी जोई है मारी खाल छोली छोली ने चामडा ने मारे कमावता रेवु जोई है तेने नरम बनावू जोई है एले परमेश्वर ना पग ना पगर्खा ठवानू पाण सेहलू ना थी परमेश्वर ना हात्मानू हत्यार बनवानी वाट करूं तो हुँ अधमन वजन ना लोखंड नो केवल गोडो बनूने तोपन चाले तेम ना थी तपस्चरिया नी सराणे चड़ी मारे मारी जात ने धार दार बनावुपी जोई है इश्वर ना हात्मा मारा जीवन ने तलवार बराबर चमक वी जोई है आवो अवाज मारी बुद्धी माथी उठ्या करेश्वर ना हात्मानू हत्यार बनवानू छे एज फिचार मा ध्यान भरोवाई जाएज एकेम करूं एवा केम थवाई तेछेवटना श्लोक मा भगवाने जहातेज बतावियो छे शंकराचारिये पोताना भाष्यमा आ श्लोकने सरवार्थ्र सार आखिये गीतानो सार कहिने और खावियो छे ये श्लोक कयो मारे अर्थे करे कर्म मत परायन भक्त जे द्वेश हीन अना सक्त ते आवी मुझने मले जेने जगतमा कोईनी साथे वेर न थी ये तटस्त रहिने जगतनी निरपेक्ष सेवा करे चे जे जे कई करे चे ते मने आपतो रहे चे मारी भक्तिती जे भरेलो छे जे क्षमावान, निसंग, विरक्त अने प्रेमालेवो पक्त छे ए परमेश्वर्ना हाथ मानू हत्यार बने छे आवो ए सार छे प्रवचना प्यातारिक पहली में होगनी 132 रविवार अध्याय अज्यार्मो संपूर्ण ओम श्री कृष्ण परमात्मने नमाह जय जग्र तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा डूंडता है तो किसका सहारा